नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me saheli पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हरसिंगार के तेल की रेसिपी, जो कि कितना भी पुराने आपके दर्द है, घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, तो ये जो तेल है आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाएगा। ये हरसिंगार यानी पारिजात के पत्तियों का तेल है दोस्तों। इसे पारिजात और हरसिंगार बोलते हैं, बहुत जगह इसे सिहुली के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए पहले देख ले। तो ये है हरसिंगार के पेड़। आप लोग पहले पेड़ को देख के अच्छे से पहचान ले, फिर मैं इसका फूल भी आपको दिखाऊंगी। इसको हरी हरसिंगार पारिजात दो नामों से जाना जाता है और गांव एरिया में ज़्यादातर इसे हरसिंगार ही बोला जाता है। ये औषधीय गुणों से भरपूर है, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है इसके फूल, पत्तियां, छाल। तो इसका उपयोग हम लोग करेंगे आज तेल बनाने के लिए, वो भी पुराने जोड़ों के दर्द को ख़त्म करेगा। ये बहुत पुराना पेड़ है, आप लोग देख पा रहे हैं कि कितना ये ज़्यादा बड़ा और घना है। तो सबसे पहले आप लोग पत्तियों और फूलों को देखकर पहचान लें, क्योंकि सेम इसी तरीके का एक ऐसा वृक्ष होता है जो लगेगा बिल्कुल इसी के जैसा, लेकिन वो जो है जंगली होता है। तो आप लोग ऐसा ना कि भूल चूक से जंगली वाले पत्ते का इस्तेमाल कर लें। आपके यहाँ इसे क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों, वीडियो जब तक पूरा नहीं देखिएगा तब तक आप लोग समझ नहीं पाइएगा। तो चलिए इसमें से एक छोटा सा डंठल तोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा डंठल ले ली हूँ। इसमें जो पत्तियाँ हैं तो ये तेल के लिए हमें पत्तियों का ही इस्तेमाल करना है। तेल आप ज़्यादा भी बना के रख सकते हैं और कम भी बना लीजिए, जब ख़त्म हो जाए तो फिर आप दोबारा से बना लें। यदि आपको आसानी से हरसिंगार की पत्तियाँ यदि मिल जाते हैं तो, यदि आपको ये मुश्किल से मिलते हैं तो आप इकट्ठे इसका तेल बना के रख लीजिए। तो सबसे पहले क्या करना है, इसका जो पत्तियां हैं उसे हम लोग निकाल लेंगे डंठल से। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, लेकिन आपका जो सपोर्ट है, आपका जो प्यार है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। और मैं कोशिश करूंगी दोस्तों आगे भी आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे से वीडियो लेके और कुछ यूजफुल वीडियो लेके आने का। तो आप लोग हमसे जुड़े तभी हमारे वीडियो को देख पाएंगे। और बेल आइकन प्रेस ज़रूर कीजिएगा, छोटा सा जो घंटी का निशान है ना उसे एक बार दबा दीजिएगा, तब हमारे सारे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा।
हरसिंगार की पत्तियाँ है वो हल्का सा खुरदुरा होगा, जब आप उसको इस तरीके से टच करेंगे ना उंगली से तो वो खुरखुरा सा रहेगा, चिकना नहीं रहेगा। इसका एक ये भी पहचान है। और इसमें इस तरीके का फूल लगता है। दोस्तों ये जो फूल है और ये जो पत्तियां हैं अच्छे से समझा के अच्छे से आपको दिखाती हूँ कि कहीं आपसे कोई गलती ना हो जाए और, और आप हरसिंगार के जगह पे कोई और पत्तियां कहीं ना इस्तेमाल कर लें। अब यदि आपके पास है तो थोड़ा सा इसमें नीम की पत्तियां डाल दीजिएगा और यदि नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं। नीम की पत्तियां डालने से ये तेल जो है और भी ज़्यादा अच्छा बनता है, गुणकारी बनता है। तो थोड़ा सा इसमें नीम की पत्तियां डाल दी हूँ। अब सारे पत्ते को हमें बारीक बारीक से कट कर लेना है। आप चाहें तो इसे कुटनी में डाल के अच्छे से कूट भी सकते हैं। जितना अच्छा से आप पत्तियों को कूट के यदि तेल बनाएंगे तो इसका तेल और भी ज़्यादा अच्छा बनता है। और चाहे तो पहले इस तरीके से बारीक बारीक से थोड़ा सा इसको काट लिए हैं ऐसे ही रफली, लेकिन इसको फिर से बाद में हम लोग थोड़ा सा बारीक ज़रूर करेंगे, तभी इसका तेल जो है बहुत अच्छे से निकलेगा इसके पत्तियों में से। दोस्तों इसमें डालेंगे हम लोग अच्छा तेल बने इसके लिए इसमें डालना होगा हमें लहसुन। तो एक गांठ छोटा गांठ इसमें लहसुन डाल दी हूँ इस तरीके से छुड़ा के, और इसका छिलका भी हमें नहीं हटाना है। साथ में डालेंगे पाँच से छः लौंग और सात से आठ इसमें डालेंगे काली मिर्च का दाना। लौंग जो है वो भी हमारे दर्द को, कहीं भी दर्द हो रहा है उसको कम करता है, और काली मिर्च भी बहुत ही अच्छा गर्माहट देगा आपके दर्द वाले जगह पे। तो काली मिर्च और लौंग इसमें ज़रूर से डालिएगा। अब ये जो तेल है, आपके यदि घुटने में पुराना दर्द है, बहुत दिनों से आप दर्द से परेशान हैं, तो इसके जो तेल अपराजिता हरसिंगार के जो आप तेल लगाएंगे दोस्तों, तो ये बिल्कुल आपके दर्द को धीरे धीरे से करके ख़त्म करेगा, दर्द को एकदम से खींच लेगा। और ये बहुत पुराना नुस्खा, बहुत सारे लोगों को पता भी होगा इसके गुणों के बारे में। यदि आपको बहुत ज़्यादा पुराना सर्दी खांसी बुखार है, जुकाम है, गले में हर हमेशा खराश रहता है, आपके सीने में बहुत ज़्यादा बलगम फंसे हुए हैं, बहुत दिनों से आप परेशान हैं, तो ये जो हरसिंगार की पत्तियां हैं इसका आप काढ़ा बना के पी के देखिए। तीन से चार दिन यदि आप दोनों टाइम इसका काढ़ा बना के पिएंगे ना, यकीन मानिए आपके सर्दी खांसी जुकाम एकदम से गायब हो जाएंगे। यदि आपको थोड़ा थोड़ा दिन पे फीवर हो जाता है, आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा हमारा बदन जो है दर्द कर रहा है, दुख रहा है, तो वो सारे दर्द को भी ये जो पत्तियां हैं ये खींच लेता है, इतना ज़्यादा गुणकारी है। इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा इसी के साथ डाल लेंगे।
आप लोगों को इसको, इसका काढ़ा कैसे बनाते हैं यदि चाहिए होगा वीडियो तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको वीडियो का लिंक भी दे दूंगी और आप लोग कहेंगे तो मैं फिर से वीडियो बना के भी डाल दूंगी। तो सारी चीज़ों को देखिए यहाँ पर रखने के बाद अब लेना है मिक्सर जार, और मिक्सर जार में जो पत्तियाँ काट के लहसुन वगैरह रखी थी वो सारे इसमें डाल देंगे। आप लोग ध्यान से पूरा वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, इस टाइप के वीडियो को स्किप करके नहीं देखें, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा और ये बहुत ही फ़ायदेमंद आपके लिए हो सकता है। सारी चीज़ डालने के बाद क्या करेंगे, अब इसमें डालेंगे हम लोग अगला सामग्री। तो सबसे पहले अदरक को भी इस तरीके से टुकड़ा में काट के डाल लेते हैं और जो इस मिक्सी के जार में डाले हैं चीज़ सब, ये सब आप कूट के भी डाल सकते हैं। यदि आप बहुत अच्छे से इसको बहुत समय दे के कूटेंगे तो ये जो है तेल आपका और भी पावरफुल बनता है। तो देखिए इसको आसान बनाने के लिए मैं मिक्सी जार में इसको डाली हूँ। अब क्या करेंगे, इसमें हमें पानी वगैरह नहीं डालना है, बिना पानी का ही, और लौंग और काली मिर्च भी इसके साथ ही डाल दी हूँ। अब सारे चीज़ों को थोड़ा सा दरदरा करके पीसेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक चिकना नहीं करना है। देखिए कुछ इस टाइप का दरदरा करके हम लोग पीस लेंगे। आप लोग कहाँ कहाँ से हमारे वीडियो को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो अभी इसको इसी में रहने देना है और इसमें बाकी के सामग्री हमें और ऐड करने हैं तेल बनाने के लिए। तो ये है अजवाइन। अजवाइन से आप लोगों को मालूम होगा या नहीं भी होगा कि अजवाइन का जो तेल है वो भी हमारे दर्द को कम करता है। कहीं भी दर्द है, घुटने में हो, एड़ी में हो, आजकल एड़ी का दर्द का बहुत ज़्यादा शिकायत चल रहा है। अब बहुत कम उम्र वाले को भी देखते हैं एड़ी में दर्द हो जाता है, तो उसको भी ये कम कर सा, करता है। दोस्तों एड़ी में जो दर्द होता है ना, यूरिक एसिड यदि बढ़ जाता है, यूरिन एसिड, तो उसके वजह से होता है, लेकिन आप लगाएं इसको भी आराम मिलेगा। तो यहाँ पर अजवाइन लेना है और साथ ही में हमें लेना है मेथी दाना। तो कितना अजवाइन डालेंगे, कितना मेथी दाना डालेंगे, कितना इसमें तेल बनाएंगे, तो कितना तेल बनाने के लिए चीज़ें हम लोगों को डालना है उसी हिसाब से आप बनाइएगा। मैं आपको सारे चीज़ें आगे बताऊंगी। अजवाइन के बाद यहाँ पर ले लेते हैं मेथी दाना। आपको दिखाना है इसके लिए बारी बारी से सारे चीज़ें इसमें लेके और आपको दिखा देती हूँ। तो दो चम्मच के जितना यहाँ पर मेथी दाना ले रहे हैं और दो चम्मच ही अजवाइन लिए हैं, लेकिन इसमें से इतना अजवाइन और इतना मेथी दाना नहीं लगेगा। जो तेल आज हम बना के आपको दिखाने वाले हैं वो करीब सौ से डेढ़ सौ एम एल के इतना बनाएंगे।
उसी के हिसाब से मैं सारे सामग्री डाल रही हूँ। यदि आप तेल ज़्यादा बनाएंगे तो सारी चीज़ों को ज़्यादा कर दीजिएगा। अब तेल बनाने के लिए जो मेन चीज़ है वो है कढ़ाई। दोस्तों, यदि आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप इस तेल को कोशिश कीजिएगा लोहे के बर्तन में ही बनाने का। चाहे आपके पास कढ़ाई हो या छोटा सा कोई पतीला हो या तवा हो, यदि तवा आपका बहुत ज़्यादा गहरा है और वो लोहे का है तो आप उसमें ही तेल को बना ले, नहीं है तो आप मजबूरी बस स्टील के कढ़ाई में भी इसे बना सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि इस तेल को लोहे के कढ़ाई में ही बनाएं। तो आज हम लोहे के कढ़ाई में तेल को बनाएंगे। हमारे पास है तो आराम हो जाता है तेल बनाने में। लोहे के कढ़ाई में बनाने से क्या होता है, लोहा में जो आयरन है वो तेल के अंदर आ जाता है और तेल जो है आपका और भी ज़्यादा अच्छा बन जाता है और भी पावरफुल बन जाता है। अब इसमें डाल दिए हैं एक छोटा चम्मच हल्दी। आपके पास कच्चा हल्दी है तो आप डाल लीजिएगा, मैं अपने सारे वीडियो में आपको बताती हूँ कच्चा हल्दी डालने के लिए। एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच मेथी दाना इसमें डाल दी हूँ। बस एक एक चम्मच एक सौ एम एल, सौ एम एल तेल के लिए एक चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच आपको हल्दी डालना है। और साथ में इसमें डालना है तिल का तेल। यदि तिल का तेल आपको है तो आसानी हो जाएगी आपके लिए। जो तिल का तेल है वो भी दर्द में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, तो आप कोशिश कीजिए इसमें तिल का तेल डालना। दोस्तों, यदि आपके पास तिल का तेल नहीं है तो आप इसमें सरसों का तेल भी डाल सकते हैं और सरसों के तेल और तिल के तेल दोनों मिक्स करके भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें नारियल का तेल आपको नहीं डालना है। दर्द के लिए जब आप तेल बना रहे हैं तो नारियल का तेल इसमें बिल्कुल भी नहीं डालिएगा। तेल डालने के बाद इसको थोड़ा सा हम लोग मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको 10 मिनट तक आपको छोड़ देना है इसी तरीके से इसमें तेल डाल के। 10 मिनट के बाद इसको चूल्हे पर चढ़ाना है। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुका है तेल को रखे हुए। अब इसको चूल्हे पर चढ़ा दी हूँ और आंच को बिल्कुल लो कर देंगे। शुरू से ही एक भी बार आपको आंच को तेज़ नहीं करना है, एकदम कम फ्लेम पर तेल को लगातार चलाते हुए हम लोग पकाएंगे, जिससे कि जो पत्तियां में रस है, इसका जो गुण है, पोषक तत्व है पत्तियां में, वो सारे निकल के और तेल में मिक्स हो जाए, तभी ये जो है हरसिंगार का तेल वो अच्छा बन पाएगा। और यदि आप आंच को बहुत ज़्यादा तेज़ कर देंगे तो फिर जो आपके तेल है वो उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं बनेगा, क्योंकि जो इसका पत्तियां हैं वो जल्दी जल जाएंगे और आपका तेल जो है अच्छे से पक नहीं पाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कितना देर से ये चढ़ा हुआ है चूल्हे पर, लेकिन बिल्कुल भी ये उबल नहीं रहा है। तो धीरे धीरे से करके आपको इसको कम से कम 10 से 12 मिनट तक पकाना है।
और ये जो तेल है दोस्तों, बहुत कोई ऑफिस में बहुत ज़्यादा टाइम बैठ जाते हैं तो उनके गर्दन के पीछे में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, कभी कभार कमर में भी दर्द होने लगता है ज़्यादा काम करने के वजह से, तो उनको उनको भी ये वाले जो तेल हैं वो फ़ायदा करेगा। तेलों का मसाज करें, कैसे मसाज करना है मैं आपको आगे बताऊंगी। इसका लगाने का जो सही तरीका है वो जब तक आप लोग नहीं समझेंगे तब तक तेल अच्छे से आपको फ़ायदा नहीं करेगा। तो कम आंच पे इसको बहुत अच्छे से पकाते हैं और देखिए जब तेल पकेगा तो इसके किनारे किनारे बहुत अच्छा से झाग आ जाएगा। जब झाग धीरे धीरे से बैठने लगे नीचे की ओर और, जो पत्तियां हैं उसका कलर हल्का हल्का सा देख पा रहे हैं, ब्राउन ब्राउन सा होना शुरू हो चुका है, तो आप समझ लीजिएगा कि ये तेल जो है हमारा बिल्कुल अब पकने ही वाला है। जो इसमें पत्ती हरा हरा सा था उसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाना चाहिए। देखिए चेंज हो चुका है, मेथी दाना भी पक चुका है। लेकिन जब पूरा जल जाए उतना देर आपको चूल्हे चूल्हा को जला के नहीं रखना। जब थोड़ा थोड़ा सा पत्ती का कलर इस टाइप से चेंज होने लगे इसी टाइम में आपको चूल्हा को बंद कर देना है और पत्तियों इस तेल को छोड़ देना है ठंडा होने के लिए। धीरे धीरे से ये पक चुका है दोस्तों। और तेल को पतला कपड़ा से छान के मैं निकाल ली हूँ, आप लोग समझ जाएंगे कि तेल को पतले कपड़े से छानना है। और यहाँ पर हरसिंगार के तेल बनके तैयार हो चुके। इसको लगाना कैसे है, इसको आप कांच के बॉटल में स्टोर करके रख ले, छः महीना तक आराम से ये चलेगा। जब भी लगाना हो दो चम्मच के जितना तेल दूसरे बर्तन में निकाल ले और उसको हल्का गुनगुना गर्म कर लें। उसके बाद दर्द वाले जगह पे इसका अच्छे से मसाज करें। बहुत अच्छे से मसाज कीजिए, थोड़ा टाइम देके धीरे धीरे से मसाज कीजिए जिससे कि तेल अच्छे से वहाँ पे सूख जाए, दर्द वाले जगह पे अच्छे से तेल जो है सूख जाए। तो ये दोनों टाइम सुबह और शाम दोनों टाइम आप तेल का मसाज करें। कुछ दिन जब आप मसाज करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा, दर्द जो है धीरे धीरे से ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। तो जब तक दर्द ख़त्म ना हो आप इस तेल का इस्तेमाल करते रहें। बहुत ही आसान है बनाना और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं गया है जो कि आपको मुश्किल हो खोजने में। तो आप लोग ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा और आगे भी इस तरीके की यूजफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो आप लोग चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को अपने दोस्तों में, फैमिली मेम्बर में इसको शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। और तेल को अच्छे से आप रख के आराम से लगाएं। दोस्तों मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से कोई नई टॉपिक के साथ। धन्यवाद।